भारत के विकास में प्रवासी भारतीयों का बहुत ही योगदान है। भारतीय डायस्पोरा उन लोगों को कहा जाता है जिनकी जड़ें भारत में तलाशी जा सकती हैं या जो भारतीय नागरिक विदेशों में रहते हैं। इनमें अनिवासी भारतीय, भारतीय मूल के व्यक्ति और भारत के प्रवासी नागरिक शामिल हैं। भारत के प्रवासी लगभग 160 देशों में हैं, जिनकी संख्या करोड़ों में है। प्रवासी भारतीय अपने कौशल से विदेश में अपनी अलग पहचान बनाने में सफल हुए हैं। विदेशी मामलों से संबंधित संसदीय समिति ने 3 अगस्त 2022 को भारतीय डायस्पोरा का कल्याण और नीतियां और योजनाओं पर अपनी रिपोर्ट संसद में पेश की है। नमस्कार, संसदीय समितियों की रिपोर्ट पर हमारे खास कार्यक्रम कमेटी रिपोर्ट में आपका स्वागत है। मैं हूं सूरज मोहन झा। इस कार्यक्रम में हम संसदीय समिति की सदन में पेश की गई रिपोर्ट और उससे जुड़ी सिफारिशों को आसान शब्दों में आपके सामने रखने का प्रयास करेंगे। इस महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं पूर्व केंद्रीय मंत्री और संसदीय समिति के सदस्य रहे के जे अल्फोंस। सर, आपका स्वागत है। और हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़ रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय सहयोग परिषद के अध्यक्ष पूर्व राजदूत वीरेंद्र गुप्ता जी। वीरेंद्र जी, आपका कार्यक्रम में स्वागत है।
नमस्कार।
आप दोनों का कार्यक्रम में स्वागत है। चर्चा शुरू करने से पहले हम आपको बता दें कि संसदीय समिति की जिस रिपोर्ट की आज हम बात कर रहे हैं उसे मानसून सत्र के दौरान संसद में पेश किया गया था। कार्यक्रम की आज की कड़ी में हम बात कर रहे हैं भारतीय डायस्पोरा के कल्याण को लेकर नीतियों और योजनाओं को लेकर विदेश मामलों से जुड़ी संसदीय समिति की सिफारिशों के बारे में।
भारत के विकास में प्रवासी भारतीयों का बड़ा योगदान है। विदेशी मामलों से संबंधित संसदीय समिति ने 3 अगस्त 2022 को भारतीय डायस्पोरा का कल्याण, नीतियाँ और योजनाओं पर अपनी रिपोर्ट संसद में पेश की। संसदीय समिति ने सुझाव दिया है कि मंत्रालय इमिग्रेशन मैनेजमेंट बिल 2022 को जल्द से जल्द संसद में पेश करे। संसदीय समिति ने अपनी पड़ताल में पाया कि कोविड 19 महामारी के दौरान खाड़ी देशों से लौटने वाले लोगों सहित कई कामगारों ने अपनी नौकरियाँ गंवाई। जैसे ही महामारी का असर कम हुआ, कुछ कामगार विदेशों में अपनी रोजगार वाली जगहों पर लौट गए। संसदीय समिति ने सुझाव दिया है कि एनआरआई शादियों में महिलाओं को छोड़ दिए जाने के मामले बढ़ रहे हैं। समिति द्वारा अप्रवासी भारतीय विवाह पंजीकरण बिल 2019 की समीक्षा की गई थी और कमेटी ने मार्च 2020 में इसे सौंप दिया था। कमेटी ने सुझाव दिया कि मंत्रालय अपने परामर्श को पूरा करे और एनआरआई महिलाओं के लाभ के लिए कानून को लागू करे।
कार्यक्रम की शुरुआत हम पूर्व केंद्रीय मंत्री और संसदीय समिति के सदस्य रहे के जे अल्फोंस जी से करना चाहेंगे। सर, आपकी संसदीय समिति ने इस महत्वपूर्ण विषय को अपनी पड़ताल के लिए चुना। आप लोगों ने पूरी विस्तृत रिपोर्ट संसद में पेश की है। आप लोगों ने क्या कुछ पाया?
See, we've uh, had about uh, 10 sittings of the committee. I think that's the longest we ever had to discuss this whole issue of diaspora. What are the numbers? What are the Indian missions doing? What are we doing in this time of COVID? Because something like uh, close to 1 million work people have come back, and a very large number of students have come back. I think more than a lakh of students are studying abroad. So what is India doing for these people? So this was a focus of our uh, thing. And um, so basically, uh, things have changed a lot. I was just discussing with Virendra ji when we were sitting out there. Earlier, the Indian embassy's mission was basically to connect with other countries. Now, basically, Indian missions have become a home away from home. So things have changed, dramatic change हुआ है हमारा approach में. Indian embassies for Indian people, not only to connect with foreigners. So things have changed. So as a result of that change in attitude, you know, the entire things have changed. And now there are four pillars of India's dealing with the diaspora. One is, of course, to connect, to care, to celebrate, and also to contribute. So these have become the four pillars. So each of these has got its own programs. And uh, so Indian missions have become extremely active in reaching out to the diaspora, in ensuring that they are happy, they contribute to India, they also have influence in their sphere of uh, activities, and we also make things comfortable. Whenever Indian citizen is in trouble, the embassies are there. So, yes, so that is the focus now.
बिल्कुल। बिल्कुल। संसदीय समिति ने अपनी पड़ताल में पाया है कि देश के विकास में भारतीय डायस्पोरा का सामाजिक आर्थिक योगदान होने के बावजूद उनके लिए कोई स्पष्ट नीति नहीं है। संसदीय समिति ने सुझाव दिया है कि विदेश मंत्रालय को डायस्पोरा पर एक स्पष्ट दस्तावेज का ड्राफ्ट तैयार करना चाहिए। कमेटी ने पाया है कि विदेश मामलों के एक मंत्रालय के पास डायस्पोरा के लिए कोई अपडेटेड डेटा नहीं है। चूंकि भारतीय दूतावास के साथ रजिस्ट्रेशन स्वैच्छिक है, ऐसे डेटाबेस के अभाव में कल्याणकारी योजनाओं को उचित तरीके से लागू नहीं किया जा सकता। संसदीय समिति ने सुझाव दिया है कि भारतीय दूतावासों को डायस्पोरा को इस बात के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए कि वे खुद को रजिस्टर करें ताकि मंत्रालय प्रभावी तरीके से कल्याणकारी योजनाओं को लागू कर सके। वीरेंद्र जी, जैसा कि अल्फोंस सर ने बताया कि अब जो भारतीय दूतावास है वो कहीं ना कहीं जो भारतीय विदेशों में रह रहे हैं उनके लिए है, और ये हमने बीते कुछ सालों में इसकी प्रवृत्ति को देखा है, कई ऐसे एग्जाम्पल्स भी हमने देखे हैं। जिस तरह से संसदीय समिति ने अपनी रिपोर्ट पेश की है कि इसे और धारदार तरीके से नीतियां बनाई जाए ताकि जो हमारे भारतीय बाहर रह रहे हैं उन्हें कोई दिक्कत ना हो।
देखिए, जो अल्फोंस जी ने बोला कि आज भारतीय राजदूतावास इंडियंस के प्रति ज़्यादा रिस्पॉन्सिव हैं, वो क्यों हुआ है? क्योंकि भारत सरकार की जो पॉलिसी है डायस्पोरा के लिए, उसमें बहुत ज़्यादा बदलाव आया है पिछले 15-20 सालों में। मैं कहूँगा, आपको मालूम है शायद 2000 में पहली दफ़ा हाई लेवल कमेटी बनी और उसकी रिकमेंडेशंस के बेसिस पे गवर्नमेंट ने बहुत सारी नई नई प्रैक्टिसेस और नई अप्रोच शुरू करी। आ, उसके बाद ये मेरा ख्याल है पहला एक बहुत ठोस कदम है और सराहनीय है, मैं उसकी बहुत ही सराहना करता हूँ कि पार्लियामेंट ने इस विषय को इतना इम्पोर्टेंट समझा और उसके लिए कमेटी बनाई। मैंने कमेटी की रिपोर्ट पढ़ी, लंबी रिपोर्ट थी, लेकिन एक चीज़ वो जो मुझे साथ नज़र आई, बहुत टेक्निकल रिकमेंडेशंस भी हैं उसमें, बट जो अप्रोच है वो बहुत हेल्पफुल लगा, बहुत पॉजिटिव लगी। ब्रॉडली कमेटी ये कहना चाहती है कि इंडियन डायस्पोरा के लिए गवर्नमेंट ज़्यादा रिस्पॉन्स दिखाए, उनको ज़्यादा सपोर्ट करे, उनके लिए वेलफेयर स्कीम्स को और तगड़ी करे। तो एक ब्रॉड तरीके से जो कमेटी ने एक गाइडेंस दी है, उससे मेरा ख्याल है भारत सरकार ऑलरेडी बहुत रिस्पॉन्सिव है। पिछले 10-15 सालों में जैसे मैंने बोला, हम डायस्पोरा से बहुत ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं, लेकिन कहीं पे व्यवस्थित तरीके से स्ट्रीमलाइंड मैनर में वो चीज़ें करने की ज़रूरत है। अब रिपोर्ट की जो हमारा डायस्पोरा है, मैंने देखा कि शायद रिपोर्ट में एक एक जनरल अप्रोच है, आ, लेकिन वो जनरल अप्रोच मेरे ख्याल से काम नहीं करेगी, क्योंकि डायस्पोरा हमारा दो तीन श्रेणियों में बांटना बहुत ज़रूरी है। एक तो है हमारा जो गिरमिटिया डायस्पोरा है, जहाँ पे लोग बाग डेढ़ सौ पौने दो सौ साल पहले इंडेंचर्ड लेबर की तरीके से गए, वो हमारे जहाँ पे भी हैं इन जगहों में, मॉरिशस में, ट्रिनिडाड में, गयाना में, वो सब वहीं के निवासी हैं, वहीं के सिटीजन्स हैं।
जी।
दूसरे हमारे जो अमेरिका में रहते हैं, एक्सपैट्रिएट्स गए हैं इंडिपेंडेंस के आसपास और इंडिपेंडेंस के बाद में अभी तक जाते रह रहे हैं। और तीसरी कैटेगरी है जो वर्कर्स हैं। जब हम वेलफेयर स्कीम्स की बात करते हैं तो खासकर हमें अपने वर्कर्स का प्रोटेक्शन करना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा उनका एक्सप्लॉयटेशन भी है। और जनरली हमारी एक टेंडेंसी होती है कि हम डायस्पोरा की जो कैटेगरीज को एक प्रायोरिटाइज करते हैं, अलग अलग श्रेणियों में बिठा देते हैं। कभी भी डायस्पोरा की बात करते हैं तो जो हमारा अमेरिका में डायस्पोरा बैठा हुआ है उसको हम समझते हैं सबसे सर्व सर्वश्रेष्ठ है, और जो वर्कर्स है गल्फ में वो बिल्कुल निम्न श्रेणी में दिखाते हैं। एक जनरली अप्रोच है आप किसी जनता से, लेकिन ये बहुत गलत है, क्योंकि अगर जो वर्कर देखें तो जो हमारे यहाँ रेमिटेंस की बात होती है, सबसे ज़्यादा रेमिटेंस हमारे यहाँ वर्कर जो गल्फ में 9 मिलियन के करीब काम करते हैं वो इंडियन सिटीज़न है, वो डेढ़ दो साल के लिए जाते हैं वहाँ पे और वहाँ पे रहते रहते बहुत ज़्यादा पैसा भेजते हैं। तो उनके रहने से हमको देश को बहुत ज़्यादा फायदा है।
बिल्कुल। और संसदीय समिति ने अपनी रिपोर्ट में उन कामगारों के विषय में भी अपने सुझाव दिए हैं, वो हम कार्यक्रम में आगे उसका जिक्र करेंगे। संसदीय समिति ने सुझाव दिया है कि मंत्रालय इमिग्रेशन मैनेजमेंट बिल को जल्द से जल्द संसद में पेश करे। यह बिल लंबे समय से परामर्श और समीक्षा के अधीन है। बिल इमिग्रेशन फ्रेमवर्क बनाने, मंजूरियों को उदार बनाने और विदेशों में रहने वाले प्रवासियों के कल्याण का प्रयास करता है। अल्फोंस सर, जो इमिग्रेशन बिल को लेकर आप लोगों ने अपने रिकमेंडेशन दिए हैं कि उसे जल्द से जल्द लागू किया जाए, उस विषय में बताएं।
Yeah, see, there is need for an immigration bill which can cover all aspects of people who immigrate. But uh, the problem is, whatever you might lay down in Indian Parliament or make a law, to make it applicable to a foreign country would be extremely difficult. Because when you say a worker goes to Dubai, or let's say to goes, goes to Australia or any other country for that matter, you say that this would be the way things would happen there. It's extremely difficult because we can't dictate to the other country saying that this is what you should do. So a law possibly is necessary, but what would be the scope of that law? I think we really need to debate a lot, and how much, what are the areas we can cover, I think that also needs. See, we need to keep these things flexible because the world has become one village now. I mean, mobility is very fast. Now, for example, now we have an agreement with Japan. We have signed a labor and management, uh, agreement with Japan, through which our laborers will go to Japan. So I think in terms of, uh, of management, especially of workers, I think it's better to have, uh, bilateral mutual agreements, even with a block of countries like EU, possibly we can have, or Asia Pacific. So more of bilateral than actually a law being imposed on somebody else. But I think possibly it's necessary. But again, we have problems. As you said initially, what's, where is the data? Especially the people who went as indentured labor about 200, 150, 70 years back. We don't really have the data. I mean, all these numbers which we get is voluntary. If they come and register in a portal, we get the numbers. Otherwise, no. So it's extremely difficult. Students, by and large, we have a data. Now, those, uh, people, workers who go abroad on an ECR, where, um, uh, clearance is required, they, their data we have, but otherwise, by and large, we don't really have too much of a data, and it's voluntary. So it's not been possible. Like take, for example, now we have this portal called Swadesh, wherein we are registering people who came back during the COVID and people who would like to go back. We opened the registration about 2 years back. As of now, we have only about 34,000 people who have registered. So though about a million people came back, workers came back. So it's voluntary, so we can't really force people. So there's a lack of data, which is, again, we can tell the Foreign External Affairs Ministry, get your data, but it's not possible. Some of these things are not possible at all. So we have to manage in a very flexible world with a very fluid data. So these are not easy things to do.
बिल्कुल। आ, सर, जिस तरह से सर ने पोर्टल्स की बात की, आ, एक जो स्टैंडिंग कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि जो शिकायत।